तो स्वागत है आप सभी का ग्यापनिकेडमी के इस नय और लेटेस्ट वीडियो में फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास 12 के हिंदी का टॉप हंडेट सब्जेक्टिब कोशन करने वाले हैं यानि कि मातर 100 सब्जेक्टिब कोशन जो की मस्ट भी वी आई है यानि कि वेरी वेरी इंपोर्टेंट आप लोग के एक्जाम के पॉइंट ओवी उसे और इन टॉप हंडेट सब्जेक्टिब कोशन में दो नंबर तिन नंबर और पांच नंबर सभी तरह की कोशन सामील है सब्जेक्टिब कोशन तयार की हूँ क्योंकि आप लोग का बार बार कमेंट आ रहा था कि वी वी आई मस्ट वी वी सब्जेक्टिब कोशन करा दीजिए तो मैं शांत कैसे बैठ सकती हूँ आप लोग को क्या लगा कि मैं चुक्चाप हूँ ऐसा बिलकुल भी नहीं है बार बार अब्जेक्टिब बोलने के वज़े से कभी-कभी में जबान से अब्जेक्टिब ही निकल जाता है तो अब्जेक्टिब निकलता है तो समझेगा कि सब्जेक्टिब की बात हो रहे हैं तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैं बोड पर सौ तो नहीं क्योंकि एक वजय से नहीं लिखी हूँ ताकि आप लोग कोष्ण का एंसर खुद से दे पाएं। खुद से धूनने की कोष्ण करें कि आखिर का एंसर क्या होगा। अब आप लोग कहेंगे, क्या मैं, आप इन सभी question का answer नहीं देंगी, तो देखिए, मैं तो सबसे पहले कहूंगी कि आप लोग इन सभी question का answer खुद से दीजिए, खुद से ढूनने की कोश्च कीजिए, screen shot लेकर रख लीजिए, और book से हो सके, मतलब answer ढूनने की कोश्च कीजि कौन-कौन से question है, जो की top 100 में सामिल है, और जो की must VVI है, यानि की very very important है, आप लोग के exam के point of view से, जो अभी कुछ दिनों में होने वाला है, तो देखिए, सबसे पहला सवाल है, कि बातचीत के संबंद में Wayne Johnson और Edison के क्या-क्या विचार है, यानि कि यहाँ पर question पूछा जा सबसे पहले chapter से ही एक question उठाई हूं है, कि बातचीत के संबंद में Wayne Johnson और Edison के क्या विचार है, आप लोग को बताना है, चैप्टर का नाम है बातचीत, और उस chapter में Wayne Johnson और Edison के विचार बताये गए हैं, वही विचार को आपको बताना है, आप लोग खुद से सोचिए, कि वो क बात करेगा, तभी तो पता चलेगा कि उसमें कौन कौन सी quality है, विशेषता है, और उसमें कौन सा दोश है, तो बातचीत के जरीए हम किसी व्यक्ती के गुड़ और दोश का पता लगा सकते हैं, यह Wayne Johnson का कहना है, और Edison का जो विचार है, इनका विचार है कि बातचीत, जो अ अब बातचीत बंद हो जाती है, मतलब कि बात को दूसरी तरह घुमा दिया जाता है, अगर कोई तीसरा आदमी टपक पड़ा तो, ठीक है न, यानि कि बात जो है वो दूसरा मोड ले लेती है, दीरे-दीरे बात को छुपाया जाने लगता है, ठीक है, तो यह edition का विचार मनुष्य के बातचीत का उत्तम तरीका क्या हो सकता है, इसके द्वारा वह कैसे अपने लिए सरवथा नवीन संसार की रशना कर सकता है, यानि कि यहां पर कोशन पूछा गया है कि मनुष्य के बातचीत का सबसे उत्तम तरीका, यानि कि सबसे अच्छा तरीका क्या हो सकता ह और उसके द्वारा वह कैसे अपने लिए सर्वता नवीन यानि कि हमेशा के लिए एक नया संसार की रशना कैसे कर सकता है यह आप लोग को बताना है चैप्चर में आप लोग का बताया ही गया है कि मनुश्य के बात्चित का उत्तम तरीका जो है न वो है खुद से बात करना य जैनि कि आदत हुई रहेगी मतलब एक नया संसार की रशना कर सकता है तो इससाब से आप लोग एंसर सजा कर लिखना है आगे बढ़ते हैं उसने कहा था चैप्प्टर का नाम क्या है उसने कहा था जोकि एक कहानी है तो यह मैं पूरा एकदम जबरदस्त कहानी है, बहुत ही अच्छे डंग से आप लोगों पढ़ाई भी थी और इसका केंदरिया भाव बताना है, आसानी से आप लोग बता सकते हैं, उसने कहा था कहानी कितने भागों में बटी हुई है, और कहानी के कितने भागों में युद्ध में लफजों को सजाकर, शब्दों को सजाकर, एंसर लिख देना है, आगे बढ़ते हैं, प्रसंग अभी प्राय बताए, यानि कि यहाँ पर एक पंक्ती दी गई है, आप देखिए, मृतियों के कुछ समय पहले, इस मृती बहुत साफ हो जाती है, जन्म भर की घटनाएं ए जया परकाश नरायन के क्या विचारत है, और वह आंदोलन का नितरित्वा किस शर्थ पर करते हैं, यह आप लोगो बताना है, क्या है, क्या है, यानि कि कौन से शर्थ पर वो आंदोलन का नितरित्वा करने के लिए तयार होते हैं, यह आप लोगो बताना है, आगे बढ़त और यह बापू और नहिरू कि किसी विश्श्टा का उलेक जैप्रकाश नरायन ने अपने भाषण में शामिल हुए ये आप लोग को बताना है question number 9 है जिजया प्रकाश नरायन जो है वो communist party में क्यों नहीं शामिल हुए और दस्वा सवाल है कि नारी की पराधिनता कब से आरंभ हुई आप लोग जानते हैं जब से जो है ना जो आप यूँ कह सकते हैं पुरुष नारीयों को घर में रखने लगे और खुद से औ प्रवृति मार्ड में मैं तो साहिंट देती हूँ प्रवृति मारग में वह मर्व का मतलब हूता है जिसमें नारीयों को accept किया जाता है लेकिन निवर्थी मार्ग यह गरिःस्ट जीवन को आ स्वीकार करने वाला मार्ग है यानकि आ स्वीकार करने वाला रास्ता है इसमें नारियों को स्विकार नहीं किया जाता है तो ले लिए फट़़वड़र स्क्रें श्रॉण अब आईए हम लोग आगे बढ़ते हैं जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैं फिर से पूरा बोड भर कर लिख दी हूँ और काफी मेहनत भी लगा है ये सारा question लिखने में और इस बात पर like तो बनता है अभी तक आप लोग ने वीडियो को like नहीं किया है तो फिर इंतिजार क इस बात का है पड़ाफट आप लोग लाइक कर दे वीडियो को और जितना देदा सके शेर कर दे ताकि सबी लोग इस वीडियो का लाब उठा सके चली देखते हैं अगला question question number 12 है कि तीन बज गये चार बज गये 11 बज गये कहानी में घंटे की इन खड़कन के साथ साथ मालत मालती की उपस्थिती है घंटा बजने का मालती से क्या संबंध है यह आप लोगों बताना है चेप्टर का नाम क्या है रोज रोज नाम की कहानी में मालती जो मैन करेक्टर है आप यूं कह सकते हैं हीरोईन है एक्टरिस है तो इस कहानी में तीन बज गये चार बज गये 11 ब गहां तो घंट बजने के साथ मालती का क्या समबंद है मतलब घंटा बज रहा है यह ऊसका मालती से क्या समबद रिष्टा है ओनुस को बताना नाइथ कि गेंगरीन किया है या आप लोगों को लिखना दो मैं नहीं बता होंगी गेंगरीन कैसा कि इसमें बताने वाली क्या बता है, गैंगरिन एक बिमारी है, ठीक है, जो की किस चीज से होती है, काटा चुबने की हो जैसे, वो आप लोग खुच से लिखेंगे लफजों को सजा कर, शब्दों को सजा कर, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, कुशन नमबर 14 है, कि दो पर मैं उस कौन-कौन सी आप एक्छाय रखते हैं, वो आप लोग को लिखना है, एक दम अच्छे तरीके से सब शब्दों को सजा कर, ठीक है, कुशन नमबर 16 है, कि भगत सिंग ने अपने फासी के लिए कि इच्छा व्यक्त की और क्यों, मतलब कि भगत सिंग ने अपने फासी के मैं आप लोग को क्या ही बताऊं, ठीक है, अभी बिहार में आप देख सकते हैं, मुखे मंत्री बनने में पूरा घमासान मचा हुआ है, आप लोग तो जानते हैं, कुशन नमर 18 की तरह बढ़ते हैं, ज्यादा राजनीती में आज कल राजनीती बहुत घातक हो गया है, ज्य भविश्य विद्यार्ती ही होते हैं, तो इस वज़र से भगत सिंग का मनना है कि विद्यार्तियों को राजनीती में भाग लेनी चाहिए, ठीक है, कुशन नमर 18 है कि धांगर शब्द का क्या अर्थ हैं, यह आप लोग को बताना है, कुशन नमर 19 है कि कपिल वस्तु से मगत के जंगलों तक की यात्रा बुध ने, यान की मात्मा बुध ने किस मार्ग से किया था, किस रास्ते से किया था, यह आप लोग को बताना है, बिस नमबर सवाल आई कि चौर और मन किसे कहते हैं, यह मैं आप लोग को अलड़ी चेप्टर पढ़ाई हूँ, हर एक पॉइंट पॉइंट है, हर एक इंपॉइंट पॉइंट और टॉपिक और लड़ी पढ़ा चुकी हूँ, अगर आप लोग चेप्टर पढ़ें होंगे, तो सारा कोशन आप लोग को आसान लग रहा होगा, चौर और मन किसे कहते हैं, वे कैसे बने, और उनमें क्या अंतर है, यह आप अबजेक्टिम में पूछ देता है कि बताइए चंपारन छेतर की व्याख्या यान की बिहार के चंपारन का जिक्र या फिर व्याख्या किस चैप्टर में, किस पार्ठ में की गई है, इस तरह से भी कोशन आ सकता है, जिसनी मानक को लड़ाई में क्यों भेजती है, यह आप स्वयम को यान की अपने आपको वहशी और जानवर से भी बढ़ कर क्यों कहता है, ठेक है यह आप लोगों को बताना है, 25 नमबर प्रशन है कि मानक और सिपाही एक दुसरे को क्यों मारना चाहते हैं, 26 नमबर प्रशन है कि प्रसंग अभी प्राय बताईए, यानि कि इसका आप लोगो अभी प्राय बताना है, 27 है कि बिसनी और मुन्नी को किसकी परतिक्षा है और वेडाकिये की रह क्यों देखती है, बिसनी और मुन्नी को क्यों परतिक्षा रहती है, किसका इंतजार करती है वो और वेडाकिये की रह क्यों देखती है, या आप लोगों को बताना अचारे रामचंद्र शुकल के काव वेदर्स क्या थे पाठ की अधार पर आप लोगो बताना है घर पहुचने पर लेखक को देख उनकी मा क्यों रो पड़ी कोशन नमबर 29 है अगला सवाल है तीस नमबर प्रशन की चितरकारी की किताब में लेखक ने कौन सा रंग सिध्धा पढ़ा 31 नमबर कोशन है कि राचे हुए यथार्त और भोगे हुए यथार्त में क्या संबंद्ध है यह भी इंपॉर्टन कोशन है देखिए इसमें बहुत सारा इंपॉर्टन कोशन है जो कि मैं आप लोग को बताई मानक और सिपाही एक दूसरे को क्यों मारना चाहते है म पनेट सब्जेक्टिव कोशन है और आप कहेंगे कि सबसे इंपॉर्टन क्या civil कि आप लोग को बता ब्लगेए उसको तु तक आप लोग को मैं बता दी अब आगे बढ़ते हैं अगला सवाल मैं फिर से लिखते हूं बोड को मिटातर काफी मेनत भी लग रहा है लिखने में और इस मेनत पर आप लोग लाइक ना करें तो बहुत दुख भी होता है लेकिन कोई दिक्कत नहीं है आप लोग अंत तक दे तरफ देखिए हमें पता है कि आप लोग क्या सोच रहे होंगे आप लोग यहीं सोच रहे होंगे कि मैं सिर्फ कोश्चन पढ़ रही है उसको समझा दे रही है और कुछ-कुछ कोश्चन का एंसर बता दे रही है मतलब आप इसका एंसर देंगी कि नहीं आप लोग के मन में विडियो में आगे बताऊंगी और इसी वजा से आप लोग वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंतक बीना इसकिप किये देखिए क्योंकि मैं वीडियो में कहीं पर भी बतासकती हूं हो सकता है कि जहां पर आप स्किपप करें वहें बता इते हूं कि तीरिच को जलाने के लिए जाते हैं लेक तो उंको पूरा जंगल परीचित लगता है क्यूं ऐसा क्यूं क्यों की लेखक जो раст हो सपने में उस जंगल ठीक है, आगे बढ़ते हैं, question number 35 है, कि तीरिच क्या है, कहानी में या किसका परतीक है, पूरा chapter में आप लोग को पढ़ाई हूँ, आप लोग खुद से बनाएंगे, question number 36 है, कि शिक्षा का क्या अर्थ है, एवाम इसके क्या कार्या है, इस पस्ट कीजिए, शिक्षा का क्या अर्थ है, और इसके क्या क्या रहे है, क्या महत्व है, या आप लोग को बता देना है, question number 37 है, कि जहाँ भय है, वहाँ मेधा नहीं हो सकती है, क्यूं, question number 38 है, कि रकत के लेई का क्या अर्थ है, question number 39 है, कवी अपनी एक आख की तुलना दर्पन से क्यूं की है, मुहमद यही कभी जोरी सुनावा, यहाँ कभी ने जोरी शब्द का परियोग किस अर्थ में किया है, मुहमद यही कभी जोरी सुनावा, इसमें यह जो जोरी शब्द का यूज किया गया है, इस जोरी शब्द का यूज किस अर्थ में किया गया है, कोशन नमबर फोटी है, यहाँ पर पद में रहेगा, दूसरे पद में तूलसी ने दीनता और दरिदर्दा दोनों का परियोग क्यों किया, कोशन नमबर 34 है, कि तूलसी को किस वस्तु की भूख है, किस चीज की भूख है तूलसी दास को, कोशन नमबर 44, प्रसन नमबर 44 है, कि पठित पदों के आधार पर तूलसी की भक्ती भावना का परिचय देना है, आप लोग चैप्टर को यानि की पाठ को पढ़े हैं, उस पाधार पर आप लोग को क्या बताना है, तूलसी की भक्ती भावना के बारे में, उनका परिचय देना है, प्रसन नमबर 45, कि तूलसी सीधे राम से ना कहकर सीधा से क्यूं कहलवाना चाहते हैं, क्वेशन नमबर 47, कि मुख देखी नाही भानी, मुख देखी नाही भानी का क्या अर्थ है, कभीर परिया कैसे लागू होता है, और अगला प्रशन है कि सूर के कावे की कि किन किन कौन कौन सी विश्यस्ताओं का उलेख, जो है कवी ने किया है, ये आप लोग बताना है, अ करें और आपने गतेस्ट लेट बितना चाहते हुं कि इनहीं चीजी को स्टेबर कें पेहलेगा और इसा आप लोगो पहली को कि ने या ने की आने ह कि और सब्सक्राइब कोशन पर आप लोग का कमांड होना चाहिए लगबग कोशन इसी में से आप लोग के फाइनल एक्जाम में पूछे जाएंगे तो एक भी कोशन छोड़ना नहीं है कोशन नमबर 50 प्रशन है कि भूशन रीती काल की किस धारा के कवी है वे अन्य रीती कालीन कवियों से कैसे वि प्रशन है कि 6 साल की तल्वार कैसी है वह नण कीजिए अगला प्रशन फ्रसन नंबर 53 यानि की तिरपन नंबर 513 के कवित का केंद्रिय भाव क्या है संशेप में लिघिये Nee कि सजल जलजात का क्या अर्थ है अगला प्रशन है कि कवीजा में उस्षा की कि और भूमीका का उ जो कवित्री है ठेखें वह अपने आपको औसाय और विवस्ट क्यों कहती है अगला प्रश्ण 58 नंबर की कवित्री का खिलावना क्या है आप लोग जानते हैं उनका पुत्र ही है खिलावना अगला कुश्ण 59 पुत्र को चौना कहने में क्या भाव चुपा है यानिकि वह यहां पर बताना है कुश्ण 59 है और साथ नंबर प्रश्ण है कि प्राता नव की तुलना नीले शंक से क्यों की गई है यानि कि जो प्रात का समय होता है प्रात काल का समय उसकी तुलना नीले शंक से क्यों की गई है यहां पर कुश्ण 60 यानिकि साथ नंबर प्रश्ण है अ तो अगर आप लोग यहां तक स्क्रीन शॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है ले दिजिए फड़ावर स्क्रीन शॉट तो 97 तक यहां पर तो फिट हो गया है बोड पर लेकिन और तीन कोईशन बूड मीटा कर आप लोगो बता दिया जाएगा देखिए 60 तक तो यानि कि 60 कोईशन तो हम लोग देख लिये थे नेक्स्ट कोईशन है कि दानो दुरात्मा से क्या अभिप्राय है यह आप लोगों को बताना है यानि कि दानो दुरात्मा क्या है जन जन का चेहरा एक से कवी क्या तात्पर्य है कवी का यहां पर का रहेगा ठीक है जन जन का चेहरा एक से कवी का क्या तात्पर्य है अगला प्रश्ण है प्रश्ण видео 65 कि बंधी हुई मुठ्यों का क्या लक्षय और 66 Everest डर हुआ मद मर ब्wny मन जिसका बाजा रोज बजाता है यहां क्या आifieमन का मतलब क्या है आप लोग को बताना हैं अगला क्यूशन युटे गाता है उसके डर का क्या कारण हैं और उसकी क्या पहचान है और उसकी और इडिनायक कौन है और दवी सताई बोज उठाने वाली औरत में कवी द्वारा लोहे की खोज का क्या आशय है अगला प्रशन लोहा क्या है इसकी खोज क्यूं की जा रही है और फिर बहत्तर नंबर प्रशन है कि बिटिया कहां कहां लोहा पहचान पाती है ह Cemal कि बूढा मशक वाला किष्मधारी से मुक्थ है अगर यह जिम्मधारी उससे मिल जाती है तो क्या होता Bolt剛 Seven o कि सडको कूऊं सीचा या रहा है और पचhetर किना具 की क्यों वेस्थ है क्या उनकी व्यासता जायज है नाघर वेस्थ है क्या हनकी वेस्थता जायज है्या बताईे बहुत इंपakटन्स गुशन है मतलब की हार्जित नामके चप्र से यह Welcome कोशन उठाये गया है आगे बढ़ते हैं nach 66 न vendor प्रशन कि बु locking वाला क्या कहता है और क्यूं कहता है अगला प्रशन कि गाओं के घर कि यूंवाती है इसका कारन क्या है मतलब गाओं के घर किरिड़ क्यों जूरजूराती है और जूर जुरजुराने कि पीछे का कारण क्या है आप लोगों को बताना है अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 78 की कवीता में किस शोक गीत की चर्चा है और 79 नमर कुष्चन है कि सरकस का प्रकाश बुलवा किन कार्णों से मरा होगा आवाज की रौषनी या रौषनी की आवाज का क कि नंबर कि से सन्ट की क्या है मतलब बातचित की कला से कहानी में किसने कि से क्या आ आ पलों बताना है a Sold Nicker यहां पर याज रखेगा कोई भी पाठ सबस्क्राइब के लिए तो मैं तो कहूंगी कि हर आप लोग पड़े यह आप लोग पड़े हैं असानि पांवी स्क्साहित ठीक है तो यहां पर अर्द नारिशन कोई भी यहां पर पाट दे सकता है जैसे की रोज श्रिशक पाट का सारांस लिखे या फिर और कोई कोशन जैसे की एक लेख और एक पत्र श्रिशक पाट का सारांस लिखे या फिर आप यूँ गय सकते हैं कि छपपे श्रिशक पाट का सारांस लिखे कवित श्रिशक पाट का सारांस लिखे गाओं के घर श्रिशक पाट का शारांस लिखे कोई भी एक पाठ का शारांस लिखने के लिए पूच सकता है यह याद रखना है और नेक्स्ट कोश्चन है कोश्चन कहानी का सारांस लिखना है कि इस रोज नाम के कहानी में क्या बताया गया है अगला प्रशन है कि थार्वों की कला का परीचय पाठ की आधार पर दीजिए और फिर गंगापर पुल बनाने में अंग्रेजों ने क्यों दिल्चसबी नहीं ली यह 89 नंबर कुश्चन है और फिर 90 नंबर प्रशन है कि हिंदी कवीता के इतिहास में प्रगीतों का क्या इस्थान है यह प्रगीत और समाज नाम की चप्टर से कुश्चन उठाया गया है और काफी एक्दम जबरदस्त अंदाज में में आ प्रगीत का समाज पर और समाज का प्रगीत पर किस तरह का प्रभाव और दबाव देखने को मिलता है यह हर एक चीज में आप लोगों को पढ़ाई थी वहां पर ठीक है ना तो यह उसी चप्र से कोश्चन उठाया गया है हरी चरण को हर चरणा क्यों कहा गया है 92 नंबर प पर क्या-क्या अत्यचार करते थे यहां पर यह बताना है कोश्चन नमबर 94 है कि सपने में लेखक क्या-क्या करता था सपने में लेखक क्या-क्या करता था आप जानते हैं हर एक कोश्चन का एंसर आप लोगों को पता होगा कोश्चन नमबर 95 है कि लेखक पिता जी को किस र दर था तुलसी के हिरदय में उनके दिल में किस चीज का डर था आपको बताना है यहाँ पर 97 कोशन तो कंप्लीट हो गया और मातर तीन कोशन बचा हुआ है तो चलिए फड़ाफट मैं बोड को मिटाती हूं और जो बचा हुआ तीन कोशन है इसको लिखकर और टॉप 100 कोशन ह चाहते तो कोई दिक्कत नहीं है ले लिजे फड़ाफट स्क्रीन शॉट अब देखिए मातर तीन कोशन को मैं लेक दी हूं बोड पर चलिए समझ लेते हैं यह तीनों कोशन कौन है कोशन नुम्र 98 है कि मा के लिए अपने मन को समझाना कब कठिन है और क्यूं यानि कि मा के यानि कि प्रसन संख्या जो है वो है सो यानि कि लास्ट कोश्टन जो है सो नुम्र प्रसन वो यह है कि पंच परमेश्वर के खो जाने को लेकर कभी चिन्तित क्यूं है यह लास्ट कोश्टन नुम्र 100 और यहां पर फाइनली टॉप 100 सब्जेक्टिव कोशन कम्प्लीट होत डीर किस्टार्टिंग स्टस्टर्फ को मैं समझाते आ रही हुं किसी कस फिसन का एंसर बता दे रही हुं किसी का छोड़ दे रही हुँ है क्या हम लोग को इसकौ्शन का clever werden Em Tour नहीं पता है तो हम लोग क्या करेंगे किस तरह से लेंगे तो चलिये आप गुड़ देने का समय आ गया है अगर आप लोग स्टार्टिंग से देखते हुए यहां तक पहुंच चुके हैं तो गुड निवस यह है आप सभी लोग के लिए कि इन सभी टॉप हंडेट सब्जेक्टिव कोशन का एंसर आप लोग को फ्री में दे दिया जाएगा किस तरह से दिया ज दे यक्राम से जुड़े हुए है है तो कोई दिखकत ही नहीं है आप रहाम से डाउन् jot कर सकते हैं अगर आप टेलिग्राम से नहीं जुड़े है तो लिग्रेश के के description ने डाल दिया गया है telegram channel का जरूर जुड़ जाए यह आपन academy official telegram channel का नाम है वहाँ पर आप लोगों को यह सभी टॉप 100 subjective question का answer free में PDF के तोर पर upload कर दिया जाएगा तो लगाना आप शियर कर दे इस वीडियो को ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाव उठा सके क्योंकि काफी मेहनत भी लगा है आप यूंग कह सकते हैं कि वीडियो shoot करने में इतना आसान थोड़ों है हर एक subjective question को सबसे पहले तो कोशन तयार करना सबसे मेहनत और मुशक्कत वाला काम है ठीक है ना हर एक कोशन अब देखिए टॉप हंड़िट यह सब्जेक्टिव कोशन है न यह टॉप हंड़िट कोशन तयार करने में काफी मेहनत लगा है सबसे पहले तो देखना की कौन-कौन से कोशन आप लोग एक्जाम में बार बार रिपीट होते हैं इतना आसान कम थोड़ो न है सब्जेक्टिव कोशन तयार करना किया है मैं कोई बिद्ल को पोटो न न करते कने। चलिए आज का इस विडियो को यहीं पर इंड करते हैं आई होप आप लोग को आज का यह विडियो बहुत जबरदस्त लगा होगा लाइक शेर आई होप आप लोग कर भी दिए होंगे अगर आप लोग इन तीनों कोउशन का स्क्रिन शोट लिना चाहते हैं बस मातर यतीन ही question तो है ठीक है चानल पर अगा आप लोग नए नए आई हुए है मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चानल को सब्सक्राइब करके notification बेल जरूर ओन कर लिजेगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो या फिर live class हो notification आप तक सबसे पहले पहुचे त बाई बाई टेक केर फिर्म लेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ तब तक के लिए जाहिंद और खुदा हाफिज